हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo F19 Pro Plus में और OnePlus Nord में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से, ओप्पो की है six point forty three inch की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और इसमें Super AMOLED डिस्प्ले का यूज़ किया गया है। और वन प्लस की जो डिस्प्ले है वो है six point forty four inch की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और इसमें फ्लूइड Amoled डिस्प्ले का यूज़ किया गया है। और इसमें आपको डुअल पंच होल डिस्प्ले भी मिल जाती है और इसमें आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। और बात की जाए प्रोसेसर की, ओप्पो का है मेटे का डेमेंसिटी का 800 यू का और सी पी यू है टू पॉइंट फोर की का हार्ट ऑक्टा कोर का और इसमें सेवन एनोमीटर्स का फिनफेट और वन प्लस का जो प्रोसेसर है वो स्नैपड्रैगन का है सात सौ पैंसठ जी का फाइव जी है और सी पी यू है टू पॉइंट फोर की का हार्ट ऑक्टा कोर का और इसमें सेवन एनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर के मामले में वन प्लस आगे है। बात की जाए बैक कैमरे की, दोनों का क्वाड में है। ओप्पो का है forty eight plus eight plus two plus two mesel का, वन प्लस का है forty eight plus eight plus eight plus two mesel का। बात की जाए फ्रंट कैमरे की, ओप्पो का है सोलह का, वन वन प्लस का है dual thirty two plus eight का। और बात की जाए बैटरी की, तो ओप्पो में है चार हज़ार तीन सौ दस एम एच की, वन प्लस में है चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम एच की और दोनों की बैटरी नॉन है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और बात की जाए चार्जर की, ओप्पो में पचास वाट का, वन प्लस में है तैंतीस वाट का। दोनों फ़ोन में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिल जाता है। दोनों ही फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट से मिलता है, फेस लॉक भी आपको दोनों फ़ोन में मिल जाता है। और ओप्पो में आपको ट्रिपल सिम मिलती है, लेकिन आपको वन प्लस में सिर्फ दो सिम मिलती है और दोनों की वारंटी है एक साल की। और बात की जाए रैम की, ओप्पो में है आठ जी बी की, वन प्लस में छः जी बी, आठ जी बी और बारह जी बी की। और बात की जाए मेमोरी की, ओप्पो में एक सौ अट्ठाईस जी बी की और दोनों में फ्रंट में ग्लास है और वन प्लस में आपको बैक में भी ग्लास मिल जाता है। और बात की जाए प्राइस की, तो ओप्पो का स्टार्टिंग है पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और वन प्लस का स्टार्टिंग है चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आप दोनों में से कोई फ़ोन की सोच रहे हो तो आप वन प्लस के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है ओप्पो से। बाकी आपकी चॉइस है, आप कोई फ़ोन ले सकते हो।